बोलूँ? हेलो एवरीवन, मैं आप सबकी अनोखी तिलक मेहरा। आप ऑलरेडी शो को बहुत प्यार कर रहे हैं और आगे भी करते रहिए। Thank you.
पहले तो पहले आज के समय में चल क्या रहा है, सामूहिक विवाह लगा हुआ है।
हाँ, फाइनली मेरी तीन कंडीशंस क्लियर हो गई हैं और आज फाइनली मेरी शादी है, जो कि दद्दू ने प्लान किया है कि सामूहिक विवाह, जो कुछ रिचुअल्स होते हैं पुराने टाइम के, तो उस तरह से कुछ होगा। तो नॉर्मल शादी नहीं है, अब अनोखी की शादी है तो नॉर्मल कैसे हो सकती है, अनोखे अंदाज में ही हो रही है। तो अब वही ट्विस्ट है, आगे देखो क्या होता है।
चलिए अनोखी, बात करें पंद्रह अगस्त की, फिफ्टीन अगस्त आपकी, तो आप हर रोज़ सेलिब्रेट करती हैं, आप किस तरह से सेलिब्रेट करती हैं?
हो गॉड, मतलब मुझे, मैंने I guess मुझे याद नहीं है मुझे लास्ट छुट्टी कब थी। पिछले दो महीने से I am shooting continuously, तो पंद्रह अगस्त पे फाइनली मुझे छुट्टी है, तो वो मेरे लिए बहुत बड़ा सेलिब्रेशन है। <laughs> मुझे छुट्टी होना मेरे लिए बहुत बड़ा सेलिब्रेशन है। मैं I chill out at home, घर पे आराम से बैठूंगी और वो सब कुछ करूंगी जो बहुत टाइम से नहीं किया है। खुद को टाइम दूंगी, खुद के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करूंगी।
कुछ लोगों का होता है ना कि हम बच्चों के साथ समय बिताएंगे, हम यहाँ वहाँ जाएंगे, तो इस तरह से आपने कोई प्लान किया था?
<laughs> बच्चे तो मेरी ज़िंदगी में फ़िलहाल कोई नहीं है, <laughs> मैं खुद ही बच्ची हूँ, तो मैं कैसे बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर सकती हूँ। हाँ, घर पे रहूँगी, घर पे मेरे रूममेट्स हैं, उनके साथ रहूँगी। मुझे बिल्कुल भी टाइम स्पेंड करने को नहीं मिलता है उनके साथ। तो फाइनली पंद्रह अगस्त काफ़ी टाइम के बाद मुझे छुट्टी मिल रही है, तो घर पे या let's see कहीं पे घूमने जाऊँगी, मुंबई एक्सप्लोर करूँगी जो नहीं किया है अभी तक। तो let's see.
चलिए, आपका अभी एक हिस्ट्री टेस्ट किया जाएगा, तो आपको ये बताना है कि फिफ्टीन अगस्त की जो सेंचुरी है वो आपको बतानी है।
सेंचुरी
हाँ, नाइनटीन फोर्टी सेवन में या फिर नाइनटीन फिफ्टी में?
forty seven.
तो जैसे कि Film Industry में काफ़ी पुराने ज़माने के गाने बजाए जाते हैं, you know that, तो उसमें से आपका पसंदीदा गाना कौन सा है?
मेरा पसंदीदा तो एज सच तो ऐ मेरे वतन के लोगों मुझे बहुत पसंद है, जो I guess Lata ji ने गाया है, मुझे बहुत पसंद है वो। जब भी मैं सुनती हूँ मेरे आंखों से आंसू आ ही जाते हैं, टीयर्स हमेशा आते हैं।
बात करें आपकी स्कूल और कॉलेज लाइफ की, तो कभी आपने पार्टिसिपेट किया है ऐसा
मैंने मैं बहुत ही एक्टिव पार्टिसिपेंट रहती थी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में, पढ़ाई लिखाई कम करती थी, ये सब कुछ ही ज़्यादा करती थी। तो हाँ, हमेशा करती थी, कुछ ना कुछ करती रहती थी। कुछ डांस होता था, गाना होता था, तो हमेशा कहीं ना कहीं बीच में आपको मैं दिखती <laughs> कहीं ना कहीं खड़ी होती थी कुछ ना कुछ, जैसे बाकी बच्चे लाइन में या कुछ भी थे, कुछ फिफ्टींथ अगस्त पे, ट्वेंटी सिक्स उस पर छब्बीस जनवरी कुछ भी करवाते थे, तो हाँ हमेशा करती थी मैं पार्टिसिपेट।
कभी आपको टीचर की डांट पड़ी है क्या और ऐसा भी किया है मतलब?
मुझे बहुत डांट पड़ती थी क्योंकि मैं एक्चुअली मैं ऐसी थी कि कोई चीज़ मुझे बताई जाएगी तो मैं वो उस चीज़ में तब तक नहीं बिलीव करती हूँ जब तक वो कुछ लॉजिकली वो चीज़ प्रूव ना हो। तो हर चीज़ में ऐसा क्यों होता है, वैसा क्यों होता है, वो मेरी हमेशा से आदत रही है। तो मुझे तो स्कूल टाइम में भी, कॉलेज टाइम में भी बहुत डांट पड़ती थी।
अगर आपने जैसे देखा जाए तो हम इंडिपेंडेंस तो हम हो गए, तो फिर आपको भी क्या लगता है कि हम रियल में इंडिपेंडेंट हैं?
रियल में इंडिपेंडेंट अगर आप सच में होना चाहते हैं तो it's the way you think, your views only, that that thing only can make you independent. कि आप अपने को या आप दुनिया को किस तरह से देखते हैं, क्या किस पर्सपेक्टिव से देखते हैं, that thing can only make you independent. ऐसे तो फिर जितना मर्जी आप इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट बोलो, आप नहीं हो सकते। अपने विचारों से आपको इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़रूरी है।
कहीं ना कहीं जो कहीं ना कहीं।